anupama 29 दिसंबर 2021। anupama और वनराज कुछ से फोन पर बात करते हैं और तुरंत कहते हैं कि उनका रेस्तरां सबसे अच्छा होगा। वह महिला सशक्तिकरण शब्द का उच्चारण करने में उनकी मदद करता है। वह दस्तावेजों पर हस्ताक्षर करने के लिए एक कलम के साथ उसकी मदद करती है। वह पूछता है कि क्या उसने मुक्कू को प्रभावित करने के लिए प्रतिस्पर्धा के बारे में बात की थी या ऐसे ही। वह जो कुछ भी सोचता है वह कहती है। उनका कहना है कि लोग या तो प्रिय हैं या अजनबी, दोस्त या दुश्मन, एक साथ या अलग, वे सब कुछ थे, एक दूसरे से अलग और अलग थे। वह कहता है कि वह वही है, लेकिन वह अलग है। उनका कहना है कि वह अपने बदले हुए रवैये को छोड़कर वही हैं। वह कहती हैं कि उनमें अभी भी रवैया है और कहते हैं कि कान्हाजी वास्तविक जीवन की सर्वश्रेष्ठ पटकथा लिखते हैं, इसलिए कोई भी उनका मुकाबला नहीं कर सकता। किसने सोचा था कि वह अनुज है जिसे वह कॉलेज में 26 साल से जानती भी नहीं थी। वह पूछता है क्या? वह कहती हैं कि पहले अनुज उनकी जिंदगी में आए और अब मुक्कू। उनका कहना है कि उन्हें कभी अनुज से जलन होती थी, लेकिन अब नहीं है। अनुज सोचता है कि क्या हुआ अगर मुक्कू ने अपने विशाल व्यवसाय से 50 लाख ले लिए, तो उसे वनराज से सवाल करना चाहिए था कि अगर उसे मुक्कू के बजाय उस पर भरोसा नहीं है, तो उसे मुक्कू से सवाल नहीं करना चाहिए था क्योंकि सारा कारोबार उसी का है। फिर वह क्रिसमस की पूर्व संध्या पर मुक्कू को कुछ उपहार देने की सोचता है। वनराज अनु के साथ चैट करना जारी रखता है और कहता है कि उन्हें लगता है कि वे कॉलेज के दोस्त हैं जो अभी भी जुड़े हुए हैं, वह हमेशा उनकी मदद करती है। वह कहती हैं कि अपनी हालिया प्रगति को देखकर उन्हें खुद पर गर्व महसूस होता है। वह आगे कहती है कि उनके बीच रिश्ते बदल गए, लेकिन वे अभी भी जुड़े हुए हैं, आदि। वह कहता है कि वह जानता है कि अनुज को उसकी और मालविका की साझेदारी पसंद नहीं है, लेकिन उसे केवल काम में दिलचस्पी है। वह कहती है कि उसने अनुज से कहा कि उसके पास एक हज़ार दोष हो सकते हैं, लेकिन वह पेशेवर है। वह उसे धन्यवाद देता है और पूछता है कि उसके पास क्या दोष हैं। वह जिद, अहंकार, क्रोध आदि कहती है और अनुज के संदेह को गलत साबित न करने के लिए कहती है। चपरासी उसे बताता है कि अनुज उसे बुला रहा है। वह उसे शुभकामनाएं देती हैं। उनका कहना है कि वनिका व्यवसाय में सर्वश्रेष्ठ हैं। वह कहती है कि चलो देखते हैं और अनुज के केबिन की ओर मुस्कुराते हुए चलते हैं। वनराज अपनी नेम प्लेट को देखता है और अपनी पुरानी नेम प्लेट को याद करता है। मुक्कू उससे जुड़ता है और व्यापार पर चर्चा करता है। अनुज दूसरी तरफ अनु से मिलता है और अपने प्रोजेक्ट के बारे में चर्चा करता है। वे सभी तीन खुश लग रहे हैं। उसकी पृष्ठभूमि में एक उत्साहजनक गीत बजता है। जब मालविका उसे क्रिसमस पार्टी का निमंत्रण देती है तो अनु काम के बाद ऑफिस से बाहर निकल जाती है। अनु का कहना है कि उसने पहले कभी क्रिसमस पार्टी में भाग नहीं लिया। मालविका कहती हैं कि उन्हें अपनी पहली क्रिसमस पार्टी का श्रेय तब मिला और उन्होंने अपने माता पिता को खोने का दुख व्यक्त किया। अनु ने उसका उत्साहवर्धन किया। वह उसे वनराज के घर पर समय पर पार्टी में शामिल होने के लिए कहती है और उसके सकारात्मक रवैये और तलाक के बाद भी शाह के पास जाने के लिए उसकी प्रशंसा करती है। अनु मुस्कुराती है। मालविका फिसल कर गिर जाती है। अनु उसे उठने में मदद करती है और देखती है कि उसके जूतों के फीते खुले हुए हैं। अनुज प्रवेश करता है और मुक्कू के जूते के फीते बांधता है और उन्हें बांधना सीखने के लिए डांटता है और फिर उसे घर छोड़ने की पेशकश करता है।
वह कहती है कि वह नंदिनी की साइकिल ले आए, अनु से गाजर का केक लाने का अनुरोध करती है, और दूर जाते समय अनुज से पूछती है कि जब वह अनु से प्यार करता है तो उसने उसे अभी तक प्रपोज क्यों नहीं किया, वह बहुत पहले कर चुकी होगी। वे दोनों घबराहट महसूस करते हैं। शाह के घर में, शाह क्रिसमस पार्टी के लिए घर सजाते हैं। बापूजी कहते हैं कि वह आज सांता क्लॉज बनेंगे। मामाजी कहते हैं कि वह करेंगे और मज़ाक करेंगे। किंजल ने उन दोनों को सांता क्लॉज बनाने और परिवार को उपहार बांटने का सुझाव दिया। मालविका बा को बाहर खींचती है और उससे क्रिसमस ट्री सजाने के लिए कहती है। बा इनकार करते हैं। वह कहती है कि केवल लीला डार्लिंग ही क्रिसमस ट्री को सजाएगी। बा का कहना है कि वह केवल अपने पति की प्यारी है। बापूजी को शर्म आती है। मालविका का कहना है कि डार्लिंग का मतलब प्यारा होता है। बा कहती है कि वह पेड़ है और सजाती है। बापूजी भारतीय नागरिकों में एकता के बारे में नैतिक ज्ञान देते हैं और क्रिसमस, जन्माष्टमी, ईद को एक साथ एक परिवार के रूप में मनाते हैं। मालविका उनकी सोच की तारीफ़ करती है और मामाजी मज़ाक करते हैं। वह तब पेड़ पर तारे को ठीक करने की कोशिश करती है जब काव्या उसके सामने उसे ठीक करती है। दूसरी ओर, अनुज गाजर के केक के लिए गाजर को कद्दूकस करने में व्यस्त है, तभी अनुज अंदर जाता है और उसकी उंगली काटने का काम करता है। वह चिंतित हो जाती है। वह हंसता है और कहता है कि उसने मज़ाक किया और शर्म महसूस होने पर उसका चेहरा पकड़ लिया। anupama उनतीस।